21 सदी में हिंदुस्तान की जो कहो सोशल इंपार्मेंट की जो सोच है अमबेटकर जी की, फूले जी की, बुद्ध भगवान की, गांधी जी की वो इसके अंदर है आप किसी भी स्टेट में चले जाएए केरला में नराइन गुरु जी, करनाटक में बसवना जी, फूले जी, शिवा जी महराज हर स्टेट में आपको ऐसे दो-तीन नाम मिलेंगे जिनकी सोच इस किताब में आपको मिलेगी मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, इसमें सभरकर जी की आवाज है क्या? इसमें कहीं लिखा है कि हिंसा का प्रयोग करना चाहिए इसमें कहीं लिखा है कि किसी व्यक्ति को मारना चाहिए, डराना चाहिए, काटना चाहिए कहीं लिखा है इस किताब इस किताब में लिखा है कि जूट का परयोग करकर सरकार चलानी चाहिए मुझे दिखा दो कहां लिखा है तो ये सत्य और अहिंसा की किताब है सिंपल सी बात है ये हिंदुस्तान का सत्य है और ये अहिंसा का रास्ता दिखाता है कुछ दिन पहले तलंगाना में हमने कास सेंसर्स का काम शुरू किया और वो ब्यूरोक्राटिक एक्सरसाइज नहीं है पहली बार कास सेंसर्स को तलंगाना में जनता की एक्सरसाइज बना दिया गया है जो सवाल पूछे जा रहे हैं जो सवाल पूछे जा रहे हैं वो बंद कमरे में 10-15 लोग नहीं चुन रहे हैं वो लाखों लोग उसमें दलित आदिवासी पिछड़े वर के लोग गरीब जनरल कास के लोग माइनॉरिटी के लोग सब लोग हैं और तलंगाना की जनता ने सेंसर्स डिजाइन किया है एतिहासिक कदम है और जो हम तलंगाना में कर रहे हैं जहां भी हमारी सरकार आएगी जिस स्टेट में चाहे करनाटा को तलंगाना हो और आने वाले समय में जहां भी हमारी सरकार आएगी हम उसी प्रकार से जाती जनगरना को करेंगे आएंगे वहां भी आएंगे जाती जनगरना क्यूं क्योंकि अगर हमें हिंदुस्तान के पॉपिलेशन को देखें तो पूरा देख जानता है कि 15% दलित अबादी है 8% आदिवासी है तक्रिवन 15% माइनोरिटीज है मगर पिछड़े वर के कितने लोग है कोई नहीं जानता लोग कहते हैं कि पिछड़े वर के तक्रिवन 50% है कोई कहता है पचपन है अलग-अलग स्टेट्स में अलग है मगर पिछड़ा वर पचास परसेंट से कम नहीं है कितना है कोई नहीं जानता है तो अगर आप जोड़ लें पचास परसेंट पिछड़ा वर गो गया पंद्रा परसेंट दलित तक्रिवन आठ परसेंट आदिवासी पंद्रा परसेंट माइनोरिटी तो 90 तक्रिवन 90 परसेंट हिंदुस्तान की अबादी इन वर्गों में से आती है